नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा कि आप किस प्रकार से float switch का कनेक्शन DOL Starter के साथ करेंगे। दोस्तों, यहाँ पे जो मैं आपको कनेक्शन बताऊंगा उसमें मैं एक auto manual switch का भी इस्तेमाल करूंगा, जिससे कि आप motor को मैनुअल कंडीशन में भी चालू कर सकते हैं और ऑटो कंडीशन में भी चालू कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा और यदि आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस motor को हमें यदि float switch से कंट्रोल करना है तो हमें चाहिए एक float switch. दोस्तों ये होता है float switch. अब दोस्तों देखिए, यदि आपका ये वाला motor सिंगल फेज का है और इसका करंट रेटिंग बहुत कम है, यानी कि छः एम्पियर सात एम्पियर इस टाइप से है, तो आप डायरेक्टली इस float switch से कनेक्शन करके motor को चालू और बंद कर सकते हैं। लेकिन यदि आपका motor थ्री फेज का है या फिर आपका जो motor ज़्यादा करंट लेती है तो उस कंडीशन में आप float switch को डायरेक्ट इस्तेमाल नहीं कर सकते motor को चालू और बंद करने के लिए। उसके लिए आपको यहाँ पे एक कॉन्टेक्टर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। दोस्तों यदि आप float switch को डायरेक्ट कनेक्शन करना चाहते हैं motor के साथ में, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ पे क्लिक करके उस वीडियो को देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखिए, अब यहाँ पे हमारे पास एक कॉन्टेक्टर है जिसके द्वारा हम इस motor को चालू और बंद करेंगे। यहाँ पे जो हम motor इस्तेमाल कर रहे हैं वो थ्री फेज का motor है, इसीलिए इस motor के प्रोटेक्शन के लिए हमें एक ओवरलोड रिले का भी इस्तेमाल करना पड़ेगा, जिससे क्या होगा, यदि हमारा motor ज़्यादा करंट लेती है तो ये जो ओवरलोड रिले है वो इस motor को बंद कर देगा। चलिए दोस्तों, अब हम इसका पावर wiring कर देते हैं। दोस्तों देखिए, पावर wiring करने के लिए यहाँ पे हम एक टीवी का इस्तेमाल करेंगे। इसी टीवी पे हम वायर को कनेक्ट करेंगे, यानी कि हमारा जो इनकमिंग पावर सप्लाई है वो यहाँ पे कनेक्ट है। यहाँ पे आर फेस, यहाँ पे वाई फेस, यहाँ पे बी फेस कनेक्ट है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद में ये जो फोर्थ नंबर का टीवी है इसमें न्यूट्रल सप्लाई कनेक्ट होगा। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पे जो हमारा टीवी था, टीवी पर हमने इनकमिंग पावर सप्लाई को कनेक्ट कर दिए। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा आर फेस का टीवी है यहाँ से हम एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको ले जाके हमारा जो कॉन्टेक्टर है उसके किसी भी एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। हमने यहाँ पे इसको कनेक्ट कर दिया। इसी प्रकार से वाई फेस को भी लेके जाएंगे और इसको ले जाके इस दूसरे वाले टीवी पे कनेक्ट कर देंगे। उसके बाद में ये जो तीसरा टर्मिनल है बी फेस का, इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको ले जाके कॉन्टेक्टर का जो पहला टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे। तो यहाँ पे जो हमारा कॉन्टेक्टर था इसको इनकमिंग पावर सप्लाई मिल गया। अब हमें क्या करना होता है कि जो हमारा ओवरलोड रिले है इसको तो हमने यहाँ पे कॉन्टेक्टर के साथ कनेक्शन कर दिए हैं। अब हमें पावर सप्लाई यहाँ पे मिलेगा, तो हम क्या करते हैं, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो टीवी है उसके साथ कनेक्शन कर देंगे। इसी प्रकार से दूसरे वाले फेस को भी और तीसरे वाले फेस को भी कर देंगे, यानी कि यहाँ पे हमने आर वाई बी तीनों फेस को लाके यहाँ पे कनेक्शन कर दिए हैं। अब हमें क्या करना है कि जो हमारा motor है उसके लिए हमें एक केबल का इस्तेमाल करते हैं। तो हम क्या करते हैं, जो हमारा केबल होगा उसको ले जाके इस तीनों टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देंगे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे हमारा जो केबल था उसका भी कनेक्शन कंप्लीट हो गया, यानी कि motor का जो पावर wiring था वो कंप्लीट हो गया।
अब यहाँ पे देखिए, अब यदि हमें इस motor को चालू करना है तो हमें इस कॉन्टेक्टर को चालू करना पड़ेगा और इस कॉन्टेक्टर को चालू करने के लिए हमें phase supply A one terminal पे देना होता है और neutral supply A two terminal पे देना होता है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि हमारा जो ये वाला टीवी है इसमें से एक बार कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा ए टू टर्मिनल है उसमें न्यूट्रल सप्लाई दे देंगे। यहाँ पे जो न्यूट्रल सप्लाई का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया। अब हमें केवल फेज सप्लाई का कनेक्शन करना है। अब दोस्तों देखिए, जो हमारा फेज सप्लाई होता है उसमें हमें एक प्रोटेक्शन इस्तेमाल करना पड़ता है, चाहे तो हम वहाँ पे एक फ्यूज इस्तेमाल कर लें या फिर एक एमसीबी का इस्तेमाल कर लें। तो यहाँ पे हम एक एमसीबी का इस्तेमाल कर रहे हैं जो कि सिंगल पोल का है। अब हमें क्या करना होता है कि ये जो हमारा फेज सप्लाई है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा एमसीबी है उसके इनकमिंग टर्मिनल पे कनेक्शन कर देंगे। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा एमसीबी है इसके इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको ले जाके हमारा जो 95 नंबर का टर्मिनल है उसमें कनेक्ट कर देंगे। यानी कि हमारा जो ओवरलोड रिले है इसका जो एनसी कॉन्टैक्ट है उसको इनकमिंग पावर सप्लाई हमने दे दी है। दोस्तों यहाँ पे जो हमारा motor है इस motor को चालू करने के लिए हम दो ऑप्शन रखेंगे, एक तो मैनुअली ऑन करने के लिए, दूसरा ऑटो में। मैनुअली का मतलब हम पुश बटन को प्रेस करके motor को चालू कर सकें और ऑटो का मतलब कि इस float switch के द्वारा motor चालू हो जाए, ठीक है। तो इनको ऑटो और मैनुअल करने के लिए यहाँ पे हमें auto manual switch का इस्तेमाल करना पड़ेगा। अब ये जो हमारा auto manual switch है इसमें चार टर्मिनल होते हैं। अब यहाँ पे आप कैसे पता करें कि हमें कौन सा टर्मिनल इस्तेमाल करना है, तो देखिए दोस्तों, आपको यहाँ पे मल्टीमीटर या फिर कंटिन्यूटी टेस्टर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। आप क्या करिएगा, मल्टीमीटर के द्वारा किन्हीं भी दो टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिएगा और ये जो हमारा सेलेक्टर switch है उसको मैनुअल पोजीशन सेलेक्ट कर दीजिएगा। जैसे आप मैनुअल पोजीशन सेलेक्ट करोगे तो आपका कंटिन्यूटी आएगा। अगर उन दोनों टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आता है तो इसका मतलब ये है कि वो दोनों टर्मिनल मैनुअल पोजीशन के लिए, और यदि कंटिन्यूटी नहीं आ रहा तो आपको दूसरे टर्मिनल पे कनेक्ट करके चेक करना है कि उन दो टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आ रहा है कि नहीं आ रहा। जिस दो टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आती है वही आपका मैनुअल पोजीशन के लिए टर्मिनल होगा, ठीक है। सेम टू सेम आपको ऑटो पोजीशन के लिए भी करना है। आपको क्या करना होगा, ये जो सेलेक्टर switch है इसको ऑटो पोजीशन पे सेलेक्ट कर दीजिए और सेलेक्ट करने के बाद आप वहाँ पे कंटिन्यूटी कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे हमें मालूम चल गया कि हमारा जो मैनुअल पोजीशन का टर्मिनल कौन सा है। तो उसके बाद में हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा ओवरलोड रिले है इसका जो 96 नंबर का टर्मिनल है इसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा मैनुअल पोजीशन का टर्मिनल है उसके किसी भी एक टर्मिनल पे कनेक्शन कर देंगे। अब दोस्तों देखिएगा, ये जो हमारा सेलेक्टर switch है इसमें से पावर सप्लाई एक पुश बटन में जाती है। तो ये हमारा जो पुश बटन है ये स्टार्ट पुश बटन है। अब हम क्या करेंगे, ये जो हमारा सेलेक्टर switch है इसका जो मैनुअल पोजीशन का टर्मिनल था वहां से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है उसके एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से जो पावर सप्लाई जाएगी वो एक स्टॉप पुश बटन में जाएगी। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से वायर को कनेक्ट करके स्टॉप पुश बटन को पावर सप्लाई दे देंगे। इसके बाद में ये जो हमारा स्टॉप पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और इसको सीधे ही ले जाके हमारा जो ए वन टर्मिनल है कॉन्टेक्टर का उसके साथ कनेक्शन कर देंगे। यहाँ पे अभी हमने होल्डिंग सर्किट नहीं बनाया, ठीक है।
अब यदि हमें यहाँ पे होल्डिंग सर्किट बनाना है तो दोस्तों देखिए क्या करना पड़ेगा। आपको क्या करना होता है कि ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसके पैरेलल में ये जो एनओ कॉन्टेक्ट है इसका इस्तेमाल करना होता है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ये जो हमारा स्टार्ट पुश बटन है इसके इस टर्मिनल से, यानी कि यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करके इसके इनकमिंग टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे, यानी कि एनओ टर्मिनल पे कनेक्ट कर देंगे। अब ये जो हमारा एनओ कॉन्टैक्ट है इसके आउटगोइंग टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो स्टार्ट पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर देते हैं। तो हमने यहाँ पे कनेक्शन कर दिए हैं। तो यहाँ पे जो हमारा DOL Starter था वो कंप्लीट हो गया। अब यदि हमें मैनुअल कंडीशन में motor को चालू करना है तो हमें क्या करना पड़ता है कि ये जो हमारा कंट्रोल एमसीबी है इसको ऑन करना पड़ेगा। उसके बाद में ये जो हमारा सेलेक्टर switch है इसको मैनुअल पोजीशन पे सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ही हम मैनुअल पोजीशन पे सेलेक्ट करते हैं तो ये जो हमारा इनकमिंग पावर सप्लाई होता है वो इसके साथ कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए स्टार्ट पुश बटन में पहुँच जाती है। अब यदि हम इस पुश बटन को प्रेस करते हैं तो क्या होता है, पावर सप्लाई यहाँ से फ्लो होते हुए हमारे ए वन टर्मिनल पे पहुँच जाएगा और जो हमारा कॉन्टेक्टर है वो ऑन हो जाती है। अब यहाँ पे जो हमारा कॉन्टेक्टर था वो ऑन होने के बाद ये जो एनओ कॉन्टैक्ट है वो एनसी बन जाता है। एनसी बनने पे पावर सप्लाई यहाँ से यहाँ फ्लो होगा और यहाँ से दोबारा मिल जाएगा, यानी कि हमारा motor स्टार्ट ही रहेगा। अब यदि हमें motor को बंद करना है तो motor को बंद करने के लिए इस स्टॉप पुश बटन को प्रेस करना पड़ता है। ठीक है दोस्तों, अब यहाँ पे दोस्तों देखिएगा जो हमारा मैनुअल पोजीशन का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया है। अब हमें ऑटो पोजीशन का कनेक्शन करना है। ऑटो पोजीशन के लिए जैसे मैंने बताया था आप कंटिन्यूटी टेस्ट कर लीजिएगा और कंटिन्यूटी टेस्ट करने के बाद आपको यदि ये मालूम चल जाए कि आपका जो दो टर्मिनल कौन सा है ऑटो पोजीशन के लिए, तो उसके बाद आप क्या करोगे कि यहाँ से एक वायर को लूप करिए और उसको ले जाके किन्हीं भी एक टर्मिनल पे कनेक्ट कर दीजिएगा। उसके बाद में देखिए ये जो हमारा ऑटो पोजीशन का आउटगोइंग टर्मिनल था उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके ले जाएंगे और जो हमारा float switch है उसके एक वायर के साथ कनेक्शन कर देंगे। दोस्तों देखिएगा ये जो हमारा float switch होता है, यदि float switch में पता करना है कि कौन सा वायर हमें इस्तेमाल करना है तो उसके लिए आपको कंटिन्यूटी टेस्ट करना पड़ता है। कंटिन्यूटी टेस्ट करने के लिए आप क्या करिए, आपका जो float switch है उसको नीचे झुका दीजिए। नीचे झुकाने के बाद आपके जिन दो वायर में कंटिन्यूटी आती है तो उन दोनों वायर को आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा। दोस्तों यदि आपका float switch नीचे झुका हुआ है और आपको motor चालू करना है तो आप वहां पे एनसी कॉन्टैक्ट का इस्तेमाल करिए, यानी कि जिन दो टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आती है उन दो टर्मिनल को इस्तेमाल करिएगा। ठीक है, उसके बाद में आप जब float switch को उठाएंगे तो आपका जो कंटिन्यूटी आ रही थी वो आना बंद हो जाएगी। अब दूसरे दो वायर पे कनेक्ट करिएगा तो वहां पे कंटिन्यूटी आती है। ठीक है दोस्तों, यदि आप float switch के बारे में अधिक जानकारी जानना चाहते हैं कि हमें कौन से टैंक में किस प्रकार से कनेक्शन करना है तो वीडियो मैंने ऑलरेडी बना चुका हूँ, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दिया हूँ, वहाँ पे आप क्लिक करिए और अधिक जानकारी ले लीजिए, यानी कि float switch को हमें किस कंडीशन में कैसे कनेक्शन करना होता है। ठीक है, यहाँ पे मैंने आपको केवल एनसी कनेक्शन का बता दिया। आपको यहाँ पे क्या करना होता है कि आपका जो float switch है उसको केवल नीचे झुका दीजिए और जिन दो टर्मिनल पे कंटिन्यूटी आती है उन दो टर्मिनल को इस्तेमाल कर लीजिएगा, यानी कि दो वायर को इस्तेमाल कर लीजिएगा। यहाँ पे हम मान लेते हैं कि ये और ये वाले वायर में कंटिन्यूटी आ, आ रही है जब हम float switch को नीचे झुका के रखे हैं।
तो हमने क्या किया, यहाँ पे इनकमिंग पावर सप्लाई दे दी है। अब यहाँ से हमें आउटगोइंग पावर सप्लाई मिलेगा, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से एक वायर को कनेक्ट करेंगे और इसको ले जाके हमारा जो स्टॉप पुश बटन है इसके आउटगोइंग टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देंगे, यानी कि हमने ए वन टर्मिनल के साथ कनेक्शन कर दिए हैं। तो यहाँ पे जो हमारा float switch का कनेक्शन था वो कंप्लीट हो गया और हमारा DOL Starter का भी कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। आई होप कि दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो पर लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिएगा। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।